हाई फ्रेंड्स वेल्केम टूग्यानियर दोस्तों अगर आप छोटा मोटा क्लिनिक चलाते हैं गाउं में आपका क्लिनिक है या आप एक डॉक्टर है या यह वन आप एंवीवेस डॉक्टर भी हैं तो कुछ ऐसे मरीज हैं जिन से आपको हमेशा बचना चाहिए यह आपको बहुत ज़्यादा परिसान करके रखतेंगे ठीक है ना तो इन्हीं मरीजों के बारे मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि बचना है इनका इलाज आपको ना करें तो ज़्यादा बहतर है तो वीडियो को पूरा देखें उससे पहले रिक्वेस्ट है हमारे चैनल असर के बार आप देखते हैं कि जब आप बैठे होते हैं अपने क्लिनिक पर तो कोई नीकी शराफ पी कर आ जाता है तीकरे ना वां जुक्त से एससे आपसे नहीं जाते कई बार ऐसा देखा गया है कि लोग आते हैं शराप पी कर डॉक्टर के मज़े लेते हैं डॉक्टर उनको भागाने की कोश्च करता लेकिन वो भागते नहीं उस कंडिशन में सिर्फ आपको यह करना है वहाई आप किसी आसपड़ोस की व्यक्ति को फोन लाग बुलाएं और आपके दूसरे मरें कोई पने करेंगा और आप से झवड़ जस्ति कोई नहीं की दवाई मांगेगा या कोई ना को या इसी इलाज करा क्याएगा कि यह देखो यह चोट लग terre टो आप उससा में तो उसको धवाई कि वो मरी जाया फटाक से आगे बोलता है लग साब एक दस्त की गोली दे दो ड़क साब एक जो है सरदर्द की गोली दे दो तो ऐसी कंडिशन में क्या होता है कि आप उसको फटाक से गोली काटके दे देते हैं तो यह ठीक कुछ समय के ठीक लेकर इसकी लोगों को लट लग ज समझते लोग तो ऐसे लोगों से आपको बचना है कैसे बचना है आप बोले जो बीमारी है उसको पर चेक किया जाएगा ऐसा दवाई हम नहीं देंगे ठीक है दर्द की बखार की कई बार ऐसी घटना है सामने आए कि को व्यक्ति को टेस्ट में हो रहा था वो गया डॉक्ट को नहीं बाटना है और आपकी वैल्ली भी खतम होगी तो यह से लोगों से हाथ जोड़ो भी या या पर आओ इलाज कराओ चेक अप कराओ उसके बाद हम दवाई देंगे ठीक है तो यह से लोगों के लाई ना करें तीसरा है दोस्तों यहां पर ओवर स्मार्ट कई प्रेश करते रहेंगे और आपका फोकस घालते रहेंगे और यहां तक कि आपको ऊपर वो कोई नो कोई क्लेंबी कर सकते हं कोई ना कर दिया था आ santé में उसके नह Tippy गर में गरना आपको सिर्फ बीमारी मतलब यह से लोगों से नहीं गुण रखा अक्सर देखा गया किशिदेंटल सोते हैं कि एकसिदेंट हुआ उनका कैसा ना कैसे करके अपकी क्लिनिक में आ गए और आप से बोलेंगे ड्रेसिंग कर दो इंजेक्शन लगा दो पट्टि कर दो यह ठाके डाल दो और वो नसे में रहेगा और आप सुचेंगे किया ठीक है मेरा ये धर्म है मेरा सेवभाव है मेरा ये ड्यूटी है तो आप करने लगेंगे लेकिन आपको ये पता नहीं रहेगा कि वो क्या कांड करके आया है कम से कम ये शेवर्टी होना चाहिए कि उसके साथ कोई व्यक्ति ह वो ऐसे लोग अक्सर कहीं पर एक्सिडेंट करके किसी को चोट पहुंचा कर किसी को मार कर आ जाते हैं और राज करा कर भाग जाते हैं अब इसमें रिस्क कुछ नहीं है आप अपना काम करते तो उससे आपको पूरी जानकर मिल जाएगी कि यह होगे बात हैं पांच में नंबर का मरी ऐसा है दोस्तों जिससे आपको हमेशा बचना कभी भी इसमें रिस्क नहीं लेना कई बार एक आदमी आता आप से बोलता है कि आप हमारे घर पर चलो डक्स आप जल्दी से जल्दी च सब्सक्राइब हो सकते हैं कि घर में को बड़े बुजरुक हों बड़े माता जी हों कोई भेहन हो तो उनकी इस्तिती बहुत ज़्यादा खराब रिती हो चल फिर नहीं सकते तो आप जोचते हैं चलो ठीके आला डाला अपने ही रो बन के चले गए गए गलती नहीं करना है पहाँ पर आपको जाकर सबसे पहले उसकी पल्स और बीपी चेक करना है ठीक है और तो आपका नाम खराब होगा ठीक है ऐसे जो मरीज होते हैं कई बार देखा गया है कि मरीज किस्तिती खराब है घर वाले लापरबा होते हैं मरीज को लेकर ही नहीं जाते हैं होस्पिटल वो किसी ना किसी जालब फुप किसी ना किसी जड़ी उटी के सहारे बेठी इते हैं पैशेंट को रखकर और जब इस्तिती बिगड़ती है तो आपको बुलाएंगे क्योंकि आप पास में बैठें और जब पेशन को कुछ नुक्सान हो जाएगा तो आपके उपर बाद आजाएगी तो ऐसे व्यक्तियों को आप ना ट्रीट करें तो ज्यादा बहतर है कई लोग होते हैं कि चलो इंजेक्शन लगा तो आप ड़क्स आप तो एसी गलती ना करें ठीक कभी को आठ चल जाता है तो चल जाता है आदमी हल दिया तो आप इंजेक्शन लगा क्या सकते हैं वहां पर नहीं जाना है साथ वा या आट वा पाइंट है मुझे याद नहीं तो एक मरी होता दूस्तों कई सारे से मरी होते हैं मैंने एक्सर देखा है हो सकता है कि आप लगवा लेंगे तो आपको पहले यह चीज़ ध्यान रखो कि आप लोकल में हो आप से उसका केज़ोल बहुर है रात दिन मिल रहा है वो व्यक्ति तो आपको आपका जो मेडिकल रूल्स हैं उनको फॉलो करना है कि आप बोले मास्क लगाओ और उससे दूरी बना कर रखें उसको टच करते हैं तो आतों को सेनिटाइज करें क्योंकि टीवी ऐसा रोग है जो कि फैलता है तो कई बार डारेक्ट मरीज घुज्जा तायरे इंजेक्शन सब्सक्राइब करना है तो इलाज करो लेकिन साब्धानी पूरबग करना है यह नहीं कि ठीक है लगा देला है क्या हुला हमेशा ध्यान से लगाओ स्ट्रेप्टोमाइसन का इंजेक्शन लगा रहे हैं आप इवन आपको नहीं मालूम कि वह टीवी का मरीज लेकिन आपको अगर यह लगवन आया है पेशन तो आप उसको लगाओ साब्धानी पूरबग बच बच के लगाना है आठ हुआ नंबर का पाइंट जो कि सबसे इंपोर्टेंट है और मेरे ख्याल में आपको शायद यह अजीब लगेगा ऐसा कई बार हो चुका है कई लोगों के साथ आपको पता होना चाहिए कभी भी ऐसी मरीज का इलाज नहीं करना है जो अकिला आया हूँ ठीक है और यंग हूँ और खास तो पर लड़की हूँ लड़की हूँ यंग हूँ अकिली आई है और उसको इंजेक्शन बगर लगवाना है तो एक रूल बना लो आपकी कोई भी स्क्राइस कान होचे हैं तो इसे चीएं से बचना है तो प्लीज से इन चों को आखास कई ऐसे मरीज मिलते हैं आप कुछ सामान उठाने गए तो मरीज आपकी सीट पर आकर बैठ कर देखने लगता है यह गलती नहीं करना ऐसे मरीजों से बचना है जो आपकी सीट पर आकर बैठता है फोटो के चाहता है या सौक के लिए सीट पर बैठ आता है घुनता है गोल गोल य यह हरकत नहीं करना वह आपकी रोज़िदो टीव आपके सीट है उस सीट पर आपको हर किसी को नहीं बैठने देना है यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है जो लोग समझ सकते हैं वह कमेंट करके लाइक करें ठीक है यह कोई भी बैठ हाय एक उसे मरीजों से आप हाध जोड़ो भाई आप जाओ ठीक है यह की पूरी प्रैक्टिस को खराब कर सकते हैं आपका पूरा प्रवार्मसिस्ट क्लिनिकल एक्सप्रेंस और यहां पर मैं शेयर करता हूं आपको मेडिकल की जानकारिया ठीक है तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में जैहन बंदे महत्रा कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि झाल